दमोह जिले की हटा जन्पद अंतरगत आने वाली ग्राम पंच्यायत वर्धा में पंच्यायत द्वारा किये ज़ा रहे कारियों में भारी अनिमित्ताय देखने को मिल रही हैं भारत सरकार और मदप्रदेश सरकार द्वारा पानी की सुचारू व्यास था हितू और पानी बचाये जाने हितू आने को प्रयास किये जा रहे हैं जिससे की पहने वाला पानी सीधे जमीन में जाये और सोख ले इसी तरतम में जुले की प्रतीक ग्राम पंचयत में आने वाली सबहे ग्रामों में सोखविट गड़े का निर्मान कराया गया था जिससे की बारिश का पानी गड़ों में जाया और जमीन की तलहटी उस पानी को सोख ले यह सोखविट लगबग 10 फुट चोड़े और 10 फुट गहरे होने चाहिए साधी किसी भी प्रकार के कोई दुरगटना ना गटे इसके लिए सोखविट गड़ों को लेंटर डालकर ढ़कने का प्रावधान भी शासन द्वारा किया गया लेकिन इसके बावजूद भी वर्धा ग्राम पंचैद के कर्मिया द्वारा पंचैद के ठीक बाजू से बने हुए सोखविट गड़े को खुला छोड़ दिया गया है पंचैद द्वारा दुरगटनाओं को खुला आमंत्रन दिया ज़ा रहा है या गड़्धा लगभग चार से पाँच फुट पानी से भरा हुआ है जोकि खुला होने के कारण कच्रे से भी सरा हुआ है ग्रामीनों ने बताए कि गड़े के पास लगा हुआ नल उन्हें जीवन दान मिल रहा है किवल यही नहीं जिसमें अनेकों ग्रामीन पानी भरने के लिए आते हैं अधिकांश गरामीने बच्चे भी पानी भरने आते हैं कहीं उनके साथ कोई घटना ना घर जाए उनको हमेशा डर बना रहता है। सौकपिट गड़े में मवेशियों के गिरने का भी भाय गरामीनों को बना रहता है। एक और मदपदेश सरकार द्वारा इन दोर की घटना के बाज सक्ती दिखाई गए। कुआ बाबडी गड़ो आदी को शीगर ढखने के नर्देश जारी किये गए। बाबजूत ग्राम पंचाय द्वरधा में कर्मचारियों के कानों में जू तक नहीं रहेंगी। हटा से भूपेंदर श्रिवास्तव की रपोर्ट।